साथियों, किसी भी समाज में समाज का प्रबुद्ध वर्ग, समाज के लेखक या साहित्यकार, ये पथ प्रदर्शक की तरह होते हैं। एक प्रकार से समाज के शिक्षक होते हैं। स्कूली शिक्षा तो खत्म हो जाती है, लेकिन हमारे सीखने की प्रक्रिया पूरी उम्र चलती है, प्रतिदिन चलती है। इसमें बड़ी ही अहम भूमिका पुस्तकों और लेखकों भी की भी है। हमारे देश में तो लेखन का निरंतर विकास भारतीयता और राष्ट्रीयता की यात्रा के साथ साथ चले हैं। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान लगभग हर बड़ा नाम कहीं न कहीं से लेखन से भी जुड़ा था। हमारे यहां बड़े बड़े संत, बड़े बड़े वैज्ञानिक भी लेखक और साहित्यकार रहे हैं। मुझे खुशी है उस परंपरा को जीवंत रखने का आप सब लगातार प्रयास कर रहे हैं। और बड़ी बात यह भी है कि Rajasthan Patrika समूह इस बात को खुद कहने का साहस रखता है कि हम विदेशों के अंधानुकरण की दौड़ में शामिल नहीं है। और अभी भी गुलाब जी बोल रहे थे, आप भारतीय संस्कृति, भारतीय सभ्यता और मूल्यों के संरक्षण को, उन्हें आगे बढ़ाने को प्राथमिकता देते हैं। Gulab Kothari जी की ये पुस्तकें, samvad upnishad और akshar yatra भी इसका जीता जागता प्रमाण है। Gulab Kothari जी आज जिस परंपरा को आगे बढ़ा रहे हैं, पत्रिका की तो शुरुआत ही किसी न किसी रूप में इन्हीं संस्कारों के साथ हुई थी। श्री कर्पूर चंद्र कुलिश जी, उन्होंने भारतीयता और भारत सेवा के संकल्प को लेकर ही पत्रिका की परंपरा को शुरू किया था। पत्रकारिता में उनके योगदान को हम सब याद करते ही हैं, लेकिन कुलिश जी ने वेदों के ज्ञान को जिस तरह से सरल तरीके से समाज तक पहुंचाने का प्रयास किया, वो सचमुच में अद्भुत है, प्रेरक है।
मुझे भी व्यक्तिगत तौर पर स्वर्गीय कुलिश जी से मिलने का कई बार अवसर मिला। उनकी मुझसे बहुत आत्मीयता थी। वो अक्सर कहते थे, पत्रकारिता सकारात्मकता से ही सार्थकता तक पहुंचती है। साथियों, समाज को कुछ सकारात्मक देने की ये सोच केवल पत्रकार या लेखक के तौर पर ही जरूरी है, ऐसा नहीं है। ये सकारात्मकता, ये सोच एक व्यक्ति के तौर भी तौर पर भी, हमारे व्यक्तित्व के लिए भी बहुत जरूरी है। मुझे संतोष है कि कुलिश जी की इस सोच को, उनके संकल्प को पत्रिका समूह और Gulab Kothari जी निरंतर आगे बढ़ा रहे हैं। Gulab Kothari जी, आपको तो याद होगा, जब कोरोना को लेकर प्रिंट मीडिया के साथियों से मैंने मुलाकात की थी, वर्चुअल मुलाकात थी, तब भी आपके सुझाव, आपकी सलाह जब मैं सुन रहा था तो यूं ही मेरे दिल से आवाज निकली थी और मैंने कहा था कि आपके शब्द मुझे आपके पिताजी की याद दिलाते हैं। samvad upnishad और akshar yatra को देखकर भी यही भाव मेरे मन में उठता है कि आप अपने पिता की वैदिक विरासत को कितनी मजबूती से आगे बढ़ा रहे हैं।